Welcome back. आज के इस वीडियो में हम लोग CBSE Class VII Mathematics के Chapter-11 Area and Perimeter के Exercise 11.1 के क्वेश्चन नंबर 11 को डिस्कस करने वाले हैं। पिछले वीडियो में हम लोगों ने क्वेश्चन नंबर 10 को डिस्कस किया था, जो कि आपका स्क्वायर पे बेस्ड था और ये आपका रेक्टेंगल पर बेस्ड है, राइट। तो देखिए, पहले तो हम लोग क्वेश्चन को रीड करते हैं, फिर इनके सभी पॉइंट पर हम लोग डिटेल में बात करेंगे, राइट। तो आपसे क्वेश्चन में कह रहा है the length and breadth of a rectangle piece of land are in the ratio five is to three, right? If the total cost of fencing at rupees 7 per meter is 2800, right? तो आपको फाइंड क्या करना है? Find the area of the plot या लैंड कह सकते हैं, राइट। तो देखिए, सबसे पहला काम आपका ये होता है कि क्वेश्चन को बहुत अच्छे से पढ़ें, राइट। और उसके बाद उस क्वेश्चन से जो जो इंफॉर्मेशन मिल रही है उसको आप लिख लें, राइट। देन आप फोकस करें कि आखिर हमें रास्ता कहाँ से मिलेगा, कहाँ तक पहुँचने का, जो चीज़ पूछी गई है। पूछा क्या गया है? Find the area of the plot, right. तो देखिए, कुछ आइडिया आपको यहाँ से मिल रहा है कि जो आपकी लैंड है वो कैसी है, rectangle piece of land, right. तो यहाँ से आपको इतना तो पता चल गया, जो भी आपका प्लॉट है, लैंड है, पीस ऑफ लैंड, वो कैसी है, रेक्टेंगल, राइट। तो आपको एरिया ऑफ रेक्टेंगल पता ही है, है ना, L into B, length into breadth, right. तो इतनी बात तो क्लियर है। अच्छा, अब लेंथ इंटू ब्रेथ तो तब निकालेंगे ना जब लेंथ और ब्रेथ पता होगी, ठीक है। तो लेंथ ब्रेथ आपको डायरेक्टली ना देख के उसने उसका रेशियो दे दिया है। कितना रेशियो दिया है? फाइव इज टू थ्री, राइट। तो देखिए, the length and breadth of a rectangle piece of land are in the ratio five is to three, right. तो हम लोग क्या कर लेते हैं, यहां पर एल हो जाएगी आपकी फाइव एक्स सपोज, राइट, और बी ब्रेथ हो जाएगी आपकी थ्री एक्स, यानी कि मल्टीपल ऑफ फाइव और मल्टीपल ऑफ थ्री हो जाएगा, राइट। एक्स की वैल्यू कुछ भी हो सकती है, राइट। एक्स की वैल्यू 1 होगी तो फाइव इज टू थ्री, टू होगी तो टेन इज टू सिक्स, राइट। थ्री अगर एक्स की वैल्यू रखते हैं तो फिफ्टीन इज टू नाइन, है ना, कुछ भी हो सकती है। तो रेशो रहेगा फाइव इज टू थ्री का, राइट। अच्छा, अब यहां से तो हमें एल की value in terms of x और ब्रेथ की value in terms of x पता चली है, राइट। अब एग्जैक्ट हम लोग तब फाइंड कर पाएंगे जब हम इस एक्स को कैलकुलेट कर लें, राइट। अब उसके लिए क्या करना पड़ेगा, क्योंकि देखिए फाइनल आपको जो जरूरत पड़ने वाली है वो एरिया ऑफ द प्लॉट। तो एरिया ऑफ द प्लॉट क्या निकलेगा, Area किसका निकालना है? एक रेक्टेंगल है ना, तो Area क्या होगा? एल इंटू बी, राइट। अब एल और बी की वैल्यू आपको डायरेक्ट तो पता नहीं, ठीक, तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, इसकी हेल्प लेनी पड़ेगी इस स्टेटमेंट की, क्योंकि आपको दिया गया है if the total cost of fencing at rupees seven per metre is twenty eight hundred, right. अच्छा, तो देखिए यहाँ बात हो रही है रेक्टेंगल फील्ड की, तो आप एक रेक्टेंगल फील्ड ड्रॉ कर लीजिए, मान लीजिए ये, राइट। अब fencing कहाँ करी जाएगी? इसके चारों तरफ ना, इसकी बाउंड्री में, है ना। तो यानी कि अगर मान लीजिए आपने इसको एल माना है तो ये भी क्या होगी? एल, क्योंकि रेक्टेंगल की प्रॉपर्टी होती है अपोजिट साइड्स आर इक्वल। और अगर ये बी है तो ये भी क्या होगी? बी, है ना। तो Perimeter की बात कर रहा है तो क्या हो जाएगा? L plus B plus L plus B, यानी कि टू टाइम्स एल और टू टाइम्स बी, यानी कि आप कह सकते हैं two times L plus B, है ना, two L plus two B, two common ले ली, टू एल प्लस बी, तो ये हो जाएगा आपका Perimeter ऑफ प्लॉट, ठीक, या रेक्टेंगल है ना, two times L plus B हो जाएगा, राइट। अच्छा, अब एल आपको पता नहीं, बी आपको पता नहीं, लेकिन उसका रेशो पता है, तो आप यहाँ पर लिख सकते हैं two times five x plus three x, right. और five x plus three x कितना हो जाएगा? Eight x, two times eight x, यानी कि टोटल कितना आ जाएगा? Sixteen x. तो इसका Perimeter आपको इन टर्म्स ऑफ एक्स मिल गया सिक्सटीन एक्स, राइट। अब, अब देखिए, अब बात आती है कि जो आपकी टोटल कॉस्ट लग रही है इस fencing को, वो किस रेट से लग रही है? रुपीज सेवन पर मीटर, राइट। तो ये क्या आया होगा? मीटर में तो आई होगी, राइट, है ना। अच्छा, अब इसकी fencing की कॉस्ट जो है वो सेवन रुपीज पर मीटर के हिसाब से चार्ज करी गई है, तब जाके आपकी ट्वेंटी एट हंड्रेड आई है, राइट। तो देखिए, अगर एक मीटर की कॉस्ट कितनी है? सेवन, राइट, तो इतने मीटर की कॉस्ट कितनी होनी चाहिए? यही ना, बिल्कुल सही बात है। तो आप क्या कर सकते हैं, क्योंकि एक मीटर fencing की cost, one metre cost of fencing कितनी है? सेवन रुपीज, राइट।
देयरफॉर कितनी, इतने मीटर की कॉस्ट कितनी होगी, यानी कि सिक्सटीन एक्स मीटर की कॉस्ट ऑफ fencing कितनी हो जाएगी, sixteen metre cost of fencing कितनी हो जाएगी, sixteen x into seven, right. और ये वैल्यू किसके बराबर आनी चाहिए, इस ट्वेंटी एट हंड्रेड के। क्यों? क्योंकि टोटल कॉस्ट आपकी कितनी लग रही है, ट्वेंटी एट हंड्रेड, यानी कि आप इसको यहाँ से लिख सकते हैं sixteen x into seven is equals to twenty eight hundred, बिल्कुल लिख सकते हैं, है ना। इतने मीटर ही तो fencing करनी है आपको टोटल। अच्छा, उसकी कॉस्ट ट्वेंटी एट हंड्रेड, तो देखिए सिक्सटीन एक्स बराबर कितना हो जाएगा, twenty eight hundred upon seven, right. Seven से इसको कैंसिल कर दीजिए, सेवन फोर ज़ा ट्वेंटी एट, फोर हंड्रेड आ गया। तो x बराबर कितना हो जाएगा, फोर हंड्रेड अपॉन सिक्सटीन भी नीचे आ जाएगा, राइट। तो देखिए चाहे तो आप सिक्सटीन से डायरेक्ट काट दीजिए या आप फोर फोर करके या टू से, जैसे भी आप करना चाहें कर दीजिए। हम यहाँ पर सिक्सटीन से कैंसिल कर दे रहे हैं, सिक्सटीन बन जा सिक्सटीन, सिक्सटीन टू जा थर्टी टू, बचेगा एट, सिक्सटीन फाइव जा एट्टी। तो x की वैल्यू यहाँ से कितनी निकल आई, ट्वेंटी फाइव। x की वैल्यू निकली है, गलती मत करिएगा, x की वैल्यू निकली है, राइट। अब देखिए तो आप यहाँ से लेंथ फाइंड कर सकते हैं, लेंथ कितनी हो जाएगी, फाइव इंटू एक्स की वैल्यू ट्वेंटी फाइव और बी कितनी आ जाएगी, थ्री इंटू ट्वेंटी फाइव, राइट। तो देखिए twenty five into five one twenty five, twenty five into three seventy five, right. तो देखिए लेंथ आपकी आ गई वन ट्वेंटी फाइव और ब्रेथ आ गई आपकी सेवेंटी फाइव। अब बताइए क्या आपको Area कैलकुलेट करने में कोई दिक्कत? कोई दिक्कत नहीं, आप इसको इजीली सॉल्व कर सकते हैं। एल की वैल्यू आ गई आपकी वन ट्वेंटी फाइव और बी की वैल्यू आ गई आपकी सेवेंटी फाइव। अब इसको मल्टीप्लाई कर लीजिए, ये हो गया आपका वन ट्वेंटी फाइव और इसमें सेवेंटी फाइव का मल्टीप्लाई कर लीजिए, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, राइट, ट्वेल्व फाइव ज़ा सिक्सटी, सिक्स ट्वेंटी फाइव, राइट। फिर सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव, कैरी थ्री, ट्वेल्व सेवन ज़ा एट्टी फोर और थ्री एट्टी सेवन, राइट। तो ये आ जाएगा आपका फाइव, ये आ जाएगा सेवन, ये हो जाएगा आपका थर्टीन और ये हो जाएगा आपका nine, nine three seven five, nine three seven five, ये आपका आंसर हो जाएगा, राइट। तो आई थिंक आपको प्रॉब्लम क्लियर हो गई होगी। अगर आपको अभी भी किसी भी स्टेप में किसी भी प्रकार का कोई भी डाउट है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। साथ ही साथ आप हमें कमेंट करके बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन पे क्लिक करना ना भूलें ताकि आपको नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। Thank you.